अभिशेक मिस्टा लिखते हैं प्रणाम अनंद्श्री आप और बुद्ध क्यों गुरुपद को अश्विकार करते रहें। क्या लाउटसे के कहे दूसरे और तीसरे स्रेणी के लोगों के कारण जो क्रमसा आंसिक वा पूर्ण मूड हैं। दिखे अभिशेक मूड़ता केवल एक बताने का तरीका हैं। मूड़ता मतलब ऐसा है कोईला काला है, कीचड कीचड है, कमल कमल यह मतलब यह नहीं होता कि कुछ खराब है, कुछ निन्दनी नहीं है है। हैं तो जब किसी को मूर कहा जाता है तो केवल केटेगराइजेशन है कि है यह अभी नहीं समझ पा रहा है बात को लेकिन मूर सब्द थोड़ा लोगों को आकरामक लगता है चोट लगती कि मूर मैं मूर हूं और जितना मूर ब्रक्ति होता है वो उतने मूर सब्द से आहत हो किसी को लाग गालियां दो लेकिन उसको मूर कह दो पिर देखो कितना उचलता है कितनी उसको तकलीफ होती क्यों कि मूर नहीं मानने के लिए आदमी तयार है दुनिया में मूर से मूर क्विक्ति अपने को मूर क्मानने के लिए तयार नहीं हो सकता लेकिन लाओत से जिसको पहली स्रेणी का विक्ति कहते हैं वो स्विकार कर सकता है अगर तुम उससे जाके कहो कि क्या मुर्खता की बात करो आप से बुरा मुर्ख मने नहीं देखा हो सकता है ना देखा हो सकता है कौन से गारंटी लिए है हमने सारी बुद्धि मत्ता की मुर्खता हो सकती है वो उस पर आठीज हो सकता है लेकिन जो अभी उस कैटेगराईजिशन में वो कभी आठीज नहीं होता वो तुरान लड़ने मारने पर उतारू हो जाएगा अब यह जो है गुरु पद को अश्विकार करने की जो बात है बिस पहली बात तो अभी शेक यह ना कि गुरु पद कोई होता नहीं पद होता नहीं गुरु को भी लोगों ने पद बना लिया है पद पृतिष्ठा इसलिए वो बड़ा घातक हो गया है इस सब घातकता का ही परणाम यह कोड़ोना हुआ है क्योंकि मूरता चलती जाये चलती जाये तो इनसान को संतुलन में लाने के लिए जग जोड़ने के लिए कुछ जादे ही करना पड़ता है अब यह गुरुपद बोध का पद यह सब अच्यूमेंट की तरह से हो गए अब इनलाइटेन्मेंट बोध देखे उसके लोग बैट बैट कर किससे सुनाएंगे कि मैं कब और कैसे इनलाइटेन्ड हुआ क्या हुआ था और कैसे में ग्यान को प्राप्त हो गया और फिर क्या हुआ यह किससे सुनाएंगे लाउस्ते की निगाह में वो तीसरी स्टेड़ी में पहले ही आ जाता है जैसे वो सुनाना सुरू करता है कि मैं कब ग्यान को प्राप्त हुआ कव इनाइटन्मेंट को तो लाओत से किसरे निगा में तीसरी स्टेड़ी में चला गया पहले ही तो पद जैसी तो कोई चीज है नहीं लेकिन हमने पद बनाया हुआ है इसलिए पद ट्रांसफर किये जाते हैं सेटिफिकेट दिये जाते हैं गदियां होती है बही इस गद्दी पे अब गुरू की गद्दी पे कौन बैठेगा तमाम तो कल्ट्स में वोटिंग होती है बाकाइदा कि अब वोटिंग पर जाए यह अनुयाई थे अब यह दो लोग आ गए कंटेस्टेंट गुरू के बाद दावेदार हैं गुरू पद के गुरू की गद्दी के तो वोटिंग हो जाए जितने अनुयाईयों के ज़्यादा वोट मिले वो गुरू बन जाए तो कई कल्ट्स में तो बाकाइदा वोटिंग वोटिंग होती है और कई कर्ट्स में तो बाकरदा वोटिंग खरीदी भी जाती है वोट चाहिए आम चुनाओं में खरीदे जाते तो वहाँ भी फिर वोट खरीदे जाते हैं मैनिपुलेट की जाते हैं कि भी अब वोट पढ़ने वाला है गुरू पढ़ने लिए गुरू के गद्वी के लिए तो वोटर्स को जुटा लो एक तो यह भी चलता है दूसरा यह है कि गुरू को गुरू होने का एहसास ही मूडता है अगर किसी को लगता है कि मैं गुरू हूं तो लाउच से कह साब से तो दूसरी और तिसरी स्टेनी में आ गया गुरू एक happening है इसलिए बुद्ध इंकार करें मैं करूँ या कोई भी करें इंकार नहीं करना है मतलब वो तो एक तथ्य बताया जा रहा है कि गुरू क्या है एक happening है एक स्टीकर उठा कहीं से वो तक्राया तो एक शरीर मन से जो अभिवक्ती आई वो गुरू जैसी हो गई सीकर हटा गुरू विदा हो गया combination है यह combination है जब सीकर हुआ गुरू की happening हुई सीकर हटा गुरू disappear गुरू को फिर गुरू होने का कुछ पता नहीं उसको कोई उसका एहसास तो इसलिए इंकार किया जाता है वो कहते है मैं गुरू नहीं हूँ तो यह जब कोई कहता है कि मैं गुरू नहीं हूँ तो उसका यह कहने का मतलब नहीं होता कि मैं गुरू का रोल भी नहीं प्ले करूँगा ऐसा नहीं उसने कहा उसने कहा कि ऐसा नहीं है कि कोई गुरू ऐसी एंटिटी है जो all the time गुरू बनके बैठी हुई है और तमाम लोग तो बैठे ही हुए है ऐसे बनके all the time उनका कहना है कि जब धर्ती तप्ती है भाप उठती है बादल घरते हैं बरस जाते हैं धर्ती परित्रप्त हो जाती है बादल विलीन हो जाते हैं आसमान खाली हो जाता है तो गुरू ऐसे ही बादलों की तरह है जब कहीं किसी के अंतर मन की जमीन तप्ती है वहां से एक भाप उड़ती है जिग्यासा के ममुक्षा की एक बादल अर्स्तित निर्मित कर देता है वो बरस जाता है कोई परित्रप्ति पैदा होती है बादल बिलीन हो जाता है तो गुरू कहा है वो तो एक हैपनिंग की तरह तो बुद्ध ने भी यही कहा जो भी जागा उसने यही कहा कि वो हैपनिंग है ऐसा गुरू नहीं है कि किसी पद पे बैठ गया है कि हाँ मैं गुरू हूँ आओ मैं तुम्हारा कल्यांट करूँगा जहां उसने यह कहा कि हाँ मैं गुरू हूँ कुछ तो गड़वड है कुछ तो गड़वड है इसलिए गुरु की घटना तो कभी भी कैसे भी घटती है जमीने तप्ती रहेंगे अंतरमनों की और बादल बनते रहेंगे इतना ही होगा कोई भी बादल स्थाई होकर कहीं टिकने वाला नहीं वो बना है किसी जल को कहीं पर वापस लोटा देने के लिए और उसके बाद उसको विलीन हो जाना है तो लोगों के कारण वो इंकार नहीं करते लोगों के कारण क्या इंकार करना है वो इंकार व इंकार नहीं करते वो तो एक तथ्थे बताते हैं कि ऐसा है ऐसा है समय स्राइब करें बेसाओे जाड़ T करां पिर् 걸ाड़ करें ट éta है